नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation। महागठबंधन में मुकेश सहनी जो हैं वो शामिल हो गए और आरजेडी ने अपने कोटे से मुकेश सहनी को तीन लोकसभा सीटें जो हैं वो दी हैं। झंझारपुर मिला है मुकेश सहनी को, गोपालगंज मिला है और पूर्वी चंपारण मिला है। अब सवाल यह है कि मुकेश सहनी जो है इन तीनों सीटों में से कौन सी सीट पर जो है वो चुनाव लड़ेंगे। वैसे तो पॉलिटिकल कॉरिडोर में कहा जा रहा है कि हो सकता है कि मुकेश सहनी या लोकसभा का चुनाव ही न लड़ें और अपने पार्टी के नेता या कार्यकर्ताओं को तीनों सीटों पर उतारें। लेकिन सवाल यह है कि अगर मुकेश सहनी चुनाव लड़ते हैं तो इन तीनों सीटों में सबसे मुफीद सीट मुकेश सहनी के लिए है कौन? तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो सीट है कौन और क्यों मुकेश सहनी इस सीट पर सबसे ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आ रहे हैं। तो वो सीट है झंझारपुर लोकसभा की सीट है, जहां पर तीन नदियां जो हैं वो हैं कमला, बलान, कोसी, और इस सीट पर मुकेश सहनी तीनों सीटों के मुकाबले ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे हैं। क्यों दिख रहे हैं हम आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले थोड़ा पॉलिटिकल मैथमेटिक्स जो है वो झंझारपुर लोकसभा सीट की जान लीजिए। स्क्रीन पर आप जो ग्राफिक्स देख रहे हैं वो झंझारपुर लोकसभा चुनाव 2019 के नतीजे हैं, जहां पर जीता था चुनाव रामप्रीत मंडल ने और हारे थे चुनाव आरजेडी वाले गुलाब यादव ने। जीत का अंतर तीन लाख बाईस हजार नौ सौ इक्यावन था और रामप्रीत मंडल को कुल वोट पड़े थे छः लाख तेईस हजार इक्यानवे वोट पड़े थे। झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र में कुल छः विधा-, विधानसभा आते हैं। खजौली विधानसभा जहां पर बीजेपी के विधायक हैं शंकर प्रसाद, बाबू बरही विधानसभा जहां पर विधायक हैं जेडीयू के मीना कुमारी, और राजनगर जो कि रिजर्व सीट है वहां पर विधायक हैं रामप्रीत पासवान, और झंझारपुर विधानसभा से नीतीश मिश्रा अब जो हैं वो विधायक हैं और मौजूदा वक्त में bihar सरकार में मंत्री भी हैं, उद्योग मंत्री हैं। और फूलपरास विधानसभा से शीला मंडल जो हैं वो विधायक हैं और साथ ही bihar सरकार में मंत्री भी हैं। लोकहा विधानसभा में भारत भूषण मंडल जो हैं वो विधायक हैं, आरजेडी से ताल्लुक जो है वो रखते हैं। अब बात करते हैं कि मुकेश सहनी के लिए ये मुफीद सीट आखिर है क्यों। झंझारपुर लोकसभा में अगर हम जातीय समीकरण की अगर देखेंगे तो ब्राह्मण अति पिछड़ा समाज के जो संख्या है वो सबसे ज़्यादा है। बारह लोकसभा चुनाव अब तक हो चुके हैं, दस बार जो सांसद यहाँ बने हैं वो अति पिछड़ा समाज के बने हैं, दो ही बार सांसद जो हैं वो फॉरवर्ड स्वर्ण समाज से बने हैं। एक बार जगन्नाथ मिश्रा जो कि bihar के पूर्व मुख्यमंत्री थे वो इस सीट से सांसद रहे हैं झंझारपुर से।
और अगर बात करें उन्नीस सौ चौरासी वाले चुनाव में उन्हीं के दामाद गौरी शंकर राजहंस भी सांसद इस सीट से बने हैं। ये सब पॉलिटिकल हिस्ट्री जो है हम बता रहे हैं। जगन्नाथ मिश्र झंझारपुर से सात बार एमएलए रहे हैं और उनके पोता पोते नीतीश मिश्रा अब भी जो हैं वो विधायक हैं हैं और, और मौजूदा वक्त में मंत्री हैं वो झंझारपुर विधानसभा से। काफ़ी स्ट्रॉन्ग सीट जो है वो यहाँ पर है। तो कुल मिलाकर कहें कि और अब आगे अगर हम अगर बात करें इस सीट पर पिछड़ा या अति पिछड़ा समुदाय से ही नेता बनता रहा है और झंझारपुर लोकसभा सीट जो है उन्नीस सौ बहत्तर में अस्तित्व में आई भी और यादव मतदाता जो हैं वहाँ पर यहाँ पर बीस फीसदी हैं, ब्राह्मण बीस फीसदी हैं, मुस्लिम जो हैं वो पंद्रह फीसदी हैं, पैंतीस फीसदी जो है वो पिछड़े समाज के मतदाता जो हैं वो आते हैं। ब्राह्मण और अति पिछड़ा की संख्या जो है वो सबसे ज़्यादा है यहाँ पर। और झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र से दो मंत्री हैं, एक शीला मंडल हैं और दूसरी नीतीश मिश्रा हैं। तो कुल मिला कहें कि यहाँ पर मल्लाह या कहें कि निषाद का वोट बैंक जो है वो सवा लाख है, मुस्लिम ढाई लाख की आबादी है, ब्राह्मण जो है वो पौने दो लाख है और यादव जो है वो भी पौने दो लाख की जो है वो वोटर यहाँ पर हैं। अगर आप बात करें तो अब महागठबंधन में मुकेश सहनी की पार्टी आ गई है। महागठबंधन के साथ एम और वाई जो है वो होता है, यानी कि मुस्लिम की आबादी ढाई लाख है और यादव की आबादी जो है वो पौने दो लाख है और मल्लाह समाज की जो वोटर्स हैं यहाँ पर वो सवा लाख है। अगर इन तीनों को कॉम्बिनेशन कंबाइन कर दिया जाए तो एक विनिंग वाली सिचुएशन जो है वो यहाँ पर हो जाती है। एम वाई प्लस निषाद का वोट, सवा लाख निषाद का वोट, मुस्लिम ढाई लाख और यादव जो है वो एक लाख पचहत्तर हजार करीब जो है वो वोटर्स हैं, हैं। तो इस हिसाब से कहा जा सकता है कि मुकेश सहनी की पार्टी जो है वो स्ट्रांग इस सीट पर है। आ, आ, अगर हम अगर बात करें कि कि रेस में कौन नाम हो सकते हैं, Vip Party का कौन उम्मीदवार हो सकता है, वैसे तो गुलाब यादव जो कि मौजूदा आरजेडी में है वो खुद चाहते हैं कि इस सीट से वो चुनाव लड़ें, लेकिन ऐसा टिकट जो है वो Vip Party के खेमे में चली गई। एक दावेदार जो है वो राजीव मिश्रा है, जगन्नाथ मिश्रा के परिवार से ही आते हैं, ब्राह्मण समाज से हैं और ब्राह्मण की आबादी जो है वो एक लाख पचहत्तर हजार जो है वो झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र में है। देखिए Vip Party चुनाव लड़ रही है तो मल्लाहों का सवा लाख वोट यहाँ पे हो जाएगा, एम वाई के साथ जो है वो आर आरजेडी का वोट बैंक रहता है तो यादव एक लाख पचहत्तर हजार है और मुस्लिम ढाई लाख वोट। अगर राजीव मिश्रा उतरते हैं तो विनिंग वाली सिचुएशन हो जाएगी, क्योंकि ब्राह्मण का भी वोट उन्हें मिलेगा, मुस्लिम का भी वोट मिलेगा, निषाद का भी वोट मिलेगा और यादव का भी वोट मिलेगा राजीव मिश्रा को। लेकिन अगर वो नहीं लड़ते हैं और खुद मुकेश सहनी ये मन बनाते हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे, तब भी विनिंग वाली सिचुएशन झंझारपुर में हो सकती है। ऐसा इसलिए कि सवा लाख मल्लाहों का वोट वहां गिरेगा, एम वाई जो आरजेडी के साथ रहता है ढाई लाख मुस्लिम और यादव की संख्या जो है वो पौने दो लाख है। और अगर बात करें जो ब्राह्मण जो निर्णायक जो है वोटर्स हैं, हैं पौने दो लाख, उनका वोट क्या होगा? देखिए उनकी पार्टी में कई ब्राह्मण चेहरे हैं, हैं और हैं, राजीव मिश्रा खासकर हैं। अगर वो अच्छे से प्रचार कर जाएं और ब्राह्मण का कुछ वोट जो है वो टर्न अप करवाने में कामयाब हो जाएं इस साइड, तो विनिंग वाली सिचुएशन हो सकती है। तो अब भी प्रबल संभावना दिख रही है कि पूर्वी चंपारण, झंझारपुर, गोपालगंज में तीन लोकसभा सीटों में से सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग झंझारपुर में जो है वो मुझे मुकेश सहनी नज़र आ रहे हैं। उनकी पार्टी जो है वो जीतने की संभावना जो है वो ज़्यादा नज़र आ रही है। और हो सकता है कि मुकेश सहनी अगर अपना मन बनाए चुनाव लड़ने का तो इस सीट से वो जो है उतर सकते हैं। और 2019 में देखिए मधुबनी जिले में दो लोकसभा क्षेत्र आता है, एक मधुबनी और दूसरा झंझारपुर। इससे पहले भी साल 2019 में मधुबनी लोकसभा क्षेत्र से उनकी पार्टी ताल ठोक चुकी है। हालांकि उस चुनाव में में उनकी पार्टी जो है के उम्मीदवार जो थे वो बुरी तरीके से चुनाव जो है वो हार गए थे। तो ये सीट पर झंझारपुर ब्राह्मणों जो कहें कि नीतीश मिश्रा यहाँ से विधायक हैं झंझारपुर से और उनके ही भाई लगते हैं राजीव मिश्रा, वो फिलहाल Vip Party में है। तो ये हम स्क्रीन पर ग्राफिक्स भी चल, चला रहे हैं। देखिए हो जो भी, लेकिन झंझारपुर सीट पर मुकेश सहनी स्ट्रांग है। अगर लड़ते हैं तो जीतने की संभावना आपको पूर्वी चंपारण के मुकाबले और गोपालगंज के मुकाबले ज़्यादा है। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।